StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों recently ministry of commerce and industry के द्वारा बड़ा निर्णय लिया गया है कि जो cigarette lighters होते हैं काफ़ी सस्ते आते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी बड़ा इंपैक्ट हो सकता है एनवायरनमेंट के ऊपर, और साथ ही साथ यहाँ पर मैच बॉक्स का कुछ हवाला दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे government prohibits import of cigarette lighters under rupees twenty. तो बीस रुपए तक के जो cigarette lighters मिलते थे, उसका जो इंपोर्ट होता था सस्ते सस्ते, उसको यहां पर सरकार बैन करने जा रही है। तो इसका एग्जैक्ट रीजन क्या है, तमिलनाडु से ये कैसे रिलेटेड है, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारे तीन लाइव बैच स्टार्ट हो रहा है। लेकिन इन लाइव बैचेस में मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप फिफ्थ ऑफ जुलाई तक ये बैचेस लेते हैं तो आपको दो एडिशनल, जो अनिल स्वरूप जी का जो दो बुक है जो आपके एग्जाम में काफी काम आ सकता है, स्पेशली एथिक्स के पेपर में, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा। ये एडिशनल बेनिफिट दिया जा रहा है only till fifth of July. तो आपके पास एक बड़ा मौका है इन बैचेस को ज्वाइन करने का। सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए क्या था कि अभी थर्सडे तक जो cigarette lighters हुआ करते थे अलग-अलग प्रकार के, आपको पता ही होगा मार्केट में बहुत सस्ते सस्ते लाइटर्स मिलते हैं। मुझे याद है जहां तक शायद 10-12 साल पहले एक बार मैंने खरीदा था आ, किसी पर्पज से। आ, देखो मैं सिगरेट नहीं पीता, लेकिन 10-12 साल की बात है, आई थिंक शायद वो 10 रुपए का था उस समय। आज के डेट में कितना है मुझे नहीं पता, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। लेकिन ये जो cigarette lighters होते हैं बहुत सस्ते मिलते हैं और यहां पर सरकार ने निर्णय लिया है। और सरकार जब मैं कहता हूं तो DGFT, that is directorate general of foreign trade, और ये बेसिकली आता है ministry of commerce and industry के अंदर, जिसके मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल साहब। तो उनके द्वारा यहां पर 20 रुपए तक के जो भी cigarette lighters होता था, जिसको भारत इंपोर्ट कराता था अलग-अलग देशों से, उसके ऊपर सरकार ने बैन लगा दिया है। लेकिन हां, अगर सिगरेट लाइटर की वैल्यू 20 रुपए से ज्यादा आती है, मतलब जब मैं वैल्यू कहता हूं तो उसके अंदर कॉस्ट हो गया, इंश्योरेंस हो गया, फ्रेट कॉस्ट हो गया, मतलब ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, पूरा मिलाकर अगर उसका कॉस्ट 20 रुपए से ज्यादा है तो यहां पर वो इंपोर्ट कराया जा सकता है और 20 रुपए के जितने लाइटर्स हैं उसका इंपोर्ट नहीं करा सकता भारत। अब क्वेश्चन यह है कि भारत ने अभी तक, मतलब हर साल हम लगभग कितना इंपोर्ट कराते हैं। देखो जब मैं यहां पर लाइटर्स की बात कर रहा हूं, cigarette lighters की, इसको दो तरीके से आप डिवाइड कर सकते हो। एक ऐसा लाइटर होता है जो कि रिफिलेबल होता है, मतलब कि आप उसको रिफिल कर सकते हो, और दूसरा होता है नॉन रिफिलेबल, ठीक है। तो यहां पर जो पॉकेट लाइटर्स जो गैस फ्यूल्ड होते हैं, जो, जो कि रिफ्यूअल हो सकते हैं, मतलब आप उसको वापस से रिफ्यूअल कर सकते हो, वापस से ये लिक्विड आप देख रहे हो अंदर जो है वो डाल सकते हो, या फिर आप सिंगल यूज के लिए लेते हो, तो दोनों के ऊपर ही ये पूरा बैन है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें जो नॉन रिफिलेबल लाइटर्स होते हैं वो हमने 2022-23 में 0.66 मिलियन डॉलर के मंगाए थे और अप्रैल के महीने में आप देखोगे खाली तो वो 0.13 मिलियन डॉलर था। लेकिन सबसे ज्यादा जो हम मंगाते हैं वो मंगाते हैं रिफिलेबल वाले जो लाइटर्स होते हैं, मतलब वापस से उसको रिफिल करके यूज किया जा सकता है। तो उसकी संख्या आप देख सकते हो 2022-23 में पिछले फाइनेंशियल ईयर में 8.87 मिलियन डॉलर के हमने लाइटर्स इंपोर्ट किए थे अलग-अलग देशों से। और कहां से ज्यादातर ये होता है? ये ज्यादातर होता है स्पेन से, टर्की से, यूएई से, और कुछ इलीगल लाइटर्स चाइना से भी आते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो 2021-22 में 7 मिलियन डॉलर का जो लाइटर्स था रिफिलेबल वो हमने मंगाया था, लेकिन इसकी संख्या बढ़ गई 2022-23 में, मतलब कि लगातार ये आपको बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार इसके ऊपर बैन सरकार ने क्यों लगा दिया, क्या रीजन दिया गया है और तमिलनाडु से ये कैसे रिलेटेड है, वो मैं आपको बताता हूं। देखो, पिछले साल सितंबर के महीने में 2022 में तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन, उन्होंने लेटर लिखा था सेंट्रल गवर्नमेंट को और ये कहा कि जो single use plastic cigarette lighters होता है वो हमें बैन कर देना चाहिए to save the match box industry. देखो, एक तो आपको देखने को मिल रहा होगा सिंगल यूज प्लास्टिक, आपको पता ही है, इसको लेकर ऑलरेडी कई सारी चीजें बैन की जा रही हैं भारत के अंदर। तो एक तो ये जो लाइटर्स होता है स्पेशली जो सिंगल यूज वाला, मतलब कि नॉन रिफिलेबल, कि हमने यहां पर उसको यूज किया और ये जो प्लास्टिक का बना हुआ है बॉडी ये पूरा थ्रो कर दिया जाता है, तो एनवायरमेंट को बहुत नुकसान होता है। लेकिन यहां पर जो एम के स्टालिन कह रहे थे तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर, वो बेसिकली ये कह रहे हैं कि तमिलनाडु के अंदर एक बड़ी मैच बॉक्स की इंडस्ट्री, जो माचिस की जो इंडस्ट्री होती है वो काफी बड़ी है, जिसकी वजह से कई लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है तमिलनाडु के अंदर। ये जो इंडस्ट्री है बताया जा रहा है कि 1 लाख से ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है तमिलनाडु में, जिसमें ज्यादातर आपको महिलाएं देखने को मिलेंगी। तो बेसिकली क्या होता है कि मान लीजिए अगर मैं कहता हूं कि जो cigarette lighters हैं वो मार्केट में बहुत ज्यादा सस्ता मिल रहा है, तो उस केस में क्या होगा, लोग मैच बॉक्स लेने के बजाय वो प्रेफर करेंगे cigarette lighter. तो इसकी वजह से क्या होता है कि मैच बॉक्स की जो डिमांड है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही थी और cigarette lighters की जो डिमांड है वो बढ़ती जा रही थी। और इसीलिए आप देखोगे, ये मैंने आपको दिखाया, कंपेयर किया 2021-22 के मुकाबले 2022-23 में कितना ज्यादा हमने इंपोर्ट कराया था, ये साफ दिखाता है। तो यहां पर क्या है ना कि जो एम के स्टालिन है वो ये कह रहे हैं कि तमिलनाडु के अंदर कुछ ऐसे रीजन हैं, कुछ ऐसे जगह हैं जहां पर एग्रीकल्चर नहीं हो सकता, एरिड रीजन है, पानी वगैरह नहीं होता, तो इसकी वजह से उस रीजन के अंदर जो मैच बॉक्स, बॉक्स इंडस्ट्री है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। और इसके लिए उन्होंने ये भी कहा कि देखिए भारत भी लगभग 400 करोड़ रुपए कमाता है मैच बॉक्स इंडस्ट्री से, मतलब एक्सपोर्ट करके। हम एक्सपोर्ट करते हैं तो उससे हमें 400 करोड़ का जो डॉलर है वो भारत के अंदर आता है। तो ये बेसिकली चीफ मिनिस्टर ने, एम के स्टालिन ने पीयूष गोयल साहब को कहा था पिछले साल कि आप प्लीज जो cigarette lighters हैं उसको बैन कर दीजिए, और अब फाइनली उसको बैन कर दिया गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पर एम के स्टालिन का भी ट्वीट आया और उन्होंने थैंक्स बोला पीयूष गोयल साहब को, और साथ ही साथ ये कहा कि ये जो डिसीजन है ये एक बहुत ही सिग्निफिकेंट स्टेप है towards protecting livelihoods of over a lakh people in Tamil Nadu's match box industry. अब अब यहां पर इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि मैच बॉक्स जो इंडस्ट्री है उसको बहुत ज्यादा कंपटीशन मिल रहा था बाकी देशों से, जैसे कि इनफैक्ट पाकिस्तान और इंडोनेशिया, वहां पर भी मैच बॉक्स की बड़ी इंडस्ट्री है, तो वो लोग भी एक्सपोर्ट करते हैं, तो वहां से हमें कंपटीशन मिल रहा था। कोविड पैंडेमिक के दौरान भी सप्लाई चेन डिसरप्शन हो गया था, उसकी वजह से दिक्कत आ गई थी। फिर इसके अलावा जो मैच बॉक्स इंडस्ट्री के अंदर जो इनपुट कॉस्ट होता है वो भी बढ़ रहा था, तो जिसकी वजह से जो पूरी इंडस्ट्री है माचिस की वो यहां पर खत्म हो रही थी, वो प्रॉब्लम में जा रही थी। तो यही यहां पर एम के स्टालिन का कहना था कि हमें कैसे ना कैसे करके जो जो cigarette lighters हैं उसके इंपोर्ट पर बैन लगाना चाहिए। इसके अलावा यहां पर एक और चीज उन्होंने ये भी बोला कि भारत में धीरे धीरे जो Chinese single use plastic cigarette lighters हैं वो मतलब बहे जा रहे हैं भारत के अंदर, और बताया जाता है कि दस रुपए का cigarette lighter मिलता है और जो कि 20 मैच बॉक्स को रिप्लेस कर सकता है। तो जाहिर सी बात है लोग कन्वीनियंस देखेंगे और इसीलिए ज्यादातर लोग धीरे-धीरे cigarette lighters की तरफ मुड़ रहे थे, क्योंकि बहुत सस्ता मिल रहा था और कन्वीनियंस भी हो रहा था। इसकी वजह से यहां पर हमें कोई ना कोई एक्शन लेने की जरूरत थी। इसके अलावा यहां पर मैंने आपको हेल्थ के पर्सपेक्टिव से बता ही दिया, एनवायरमेंट के पर्सपेक्टिव से बता दिया कि कितना इंपॉर्टेंट है इसको बैन करना। सिंगल यूज प्लास्टिक होता है, ऑलरेडी एनवायरमेंट को बहुत नुकसान करता है। इसके अलावा यहां पर चाइना से इलीगली भी इंपोर्ट कराया जा रहा था। बेसिकली जो सेक्रेटरी हैं Tamil Nadu match box match manufacturers association के, उन्होंने यहां पर यह बताया कि वैसे तो बहुत सारे जो इन्फ्लेमेबल सब्सटेंसेस हैं वो भारत ने बैन कर रखा है। मान लो अगर ये जो cigarette lighter आप देख रहे हो इसके अंदर जो सब्सटेंस होता है इसके ऊपर बैन लगा हुआ है, लेकिन इलीगल तरीके से क्या किया जाता था, चाइना से इसको इंपोर्ट कराया जाता, ये बोलकर कि ये जो cigarette lighter है वो एम्प्टी है, उसके अंदर कुछ भरा नहीं जाता था, एम्प्टी cigarette lighter मंगाया जाता था और साथ ही साथ बाईपास कर दिया जाता था जितना भी रिस्ट्रिक्शंस है इससे रिलेटेड। तो इलीगल तरीके से चाइना से ये जो सस्ते cigarette lighters हैं वो भारत मंगाए जा रहे थे। वैसे मैं आपको ये भी बता दूं कि अंडमान निकोबार की अथॉरिटीज ने 2019 में एक, एक नोटिफिकेशन जारी करते हुए ऑलरेडी इसको बैन कर दिया था, जो cigarette lighters आप देख रहे हो। लेकिन अब जाकर पूरे भारत के अंदर जो Import Ban है वो यहां पर लगाया गया है। और वैसे आपको पता ही होगा 2022 में 30 सिंगल यूज प्लास्टिक आइटम्स पर बैन लगाया गया, जिसके अंदर सिगरेट पैकेट्स का भी नाम था। तो ये पूरा स्टोरी है, ये पूरा जो बैकग्राउंड है, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि आखिरकार सरकार ने जो cigarette lighters हैं बीस रुपए तक के उसके ऊपर बैन क्यों लगाया है उसके इंपोर्ट के ऊपर। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो भारत की ओल्डेस्ट ज्वाइंट स्टॉक बैंक इनमें से कौन सी है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live, कोई भी आपको बैच लेना हो। एंड रिमेंबर पांच जुलाई तक अगर आप ये बैचेस लेते हैं तो अनिल स्वरूप जी का जो दो इंपॉर्टेंट बुक है काफी फेमस है, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा। ये हमारे मेंटर हैं, अगर आप ये बैचेस ज्वाइन करते हो तो ये आपको मेंटर भी करेंगे, तो काफी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।